जय हिंद मेरे प्यारे दोस्तों। तो बिना देरी किए हुए चलते हैं हम क्वेश्चन पर। तो आज का पहला क्वेश्चन है, एक आरएल श्रेणी परिपथ द्वारा की जाने वाली कुल विपरीतता को क्या कहा जाता है? क्वेश्चन एक बार फिर से पढ़ लीजिए। एक आरएल श्रेणी परिपथ द्वारा की जाने वाली कुल विपरीतता को क्या कहा जाता है? तो इसका जो ऑप्शन है प्रतिबाधा, प्रतिघात, प्रतिरोध, प्रेरक। तो इसका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? तो यहाँ पर इसका सही ऑप्शन हो जाएगा प्रतिघात। इसका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? प्रतिघात। तो हम चलते हैं इसके कुछ विशेष पॉइंट पर। जैसा कि यहाँ पर विशेष पॉइंट दिया गया है, इसको अच्छे से देख लीजिएगा। और मेरे प्यारे दोस्तों, आपसे विनम्र निवेदन है कि इसका नोट्स ज़रूर बनाएँ। जो भी क्वेश्चन दिया गया उस क्वेश्चन को पढ़ें और जो इसके विषय में विस्तृत जानकारी दी गई है इसका नोट्स ज़रूर बनाएँ। ये आपकी परीक्षा में बहुत इम्पॉर्टेंट रोल निभाएगा। तो जैसा कि इसके विषय में हम देखते हैं, क्वेश्चन एक बार फिर से देख लीजिए, क्वेश्चन शायद आप भूल गए होंगे। तो यहाँ पर इसका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? प्रतिघात। हम चलते हैं इसके विशेष पॉइंट पर। एक आरएल श्रेणी परिपथ द्वारा की जाने वाली कुल विपरीतता को प्रतिबाधा कहा जाता है और प्रतिबाधा को जड़ से प्रदर्शित करते हैं। उस, उसमें प्रेरकत्व यल के प्रतिरोध आर तथा प्रेरक प्रतिघात एक्सएल का समावेश होता है। और जेड बराबर क्या होता है? जेड बराबर under root R square plus X L का स्क्वायर हो जाएगा। और यहाँ पर आर क्या है? यहाँ पर आप देख रहे हैं जेड, जेड क्या है? तो यहाँ पर जेड हमारा प्रतिबाधा हो जाएगा, आर प्रतिरोध है और एक्स एल क्या है? तो प्रतिघात है। तो हम देखते हैं दूसरे क्वेश्चन पर। दूसरा क्वेश्चन हमारा क्या कहता है? वर्ग माध्य मूल मान, जो वर्ग माध्य मूल मान होता है उसे आरएमएस से प्रदर्शित करते हैं। तो वर्ग माध्य मूल मान और किसी विशेष तरंग के औसत मान का अनुपात तरंग का क्या कहलाता है? क्वेश्चन एक बार फिर से देख लीजिए। वर्ग माध्य मूल मान और किसी विशेष तरंग के औसत मान का अनुपात तरंग को क्या कहा जाता है? तो इसका जो ऑप्शन है औसत मान, शिखर मान और शीर्ष मान गुणांक और रूप गुणांक। ऑप्शन फिर से देख लीजिए, औसत मान, शिखर गुणांक, शीर्ष गुणांक या रूप गुणांक। तो इसका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? बताइए दोस्तों, इसका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा रूप गुणांक। इसका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? रूप गुणांक। हम कुछ विशेष पॉइंट को देख लेते हैं। जैसा कि यहाँ पर आरएमएस मान और औसत मान के अनुपात को रूप गुणांक कहा जाता है। रूप गुणांक बराबर क्या होता है? आरएमएस मान बटे औसत मान होता है। इसमें जो महत्वपूर्ण पॉइंट है, अधिकतम मान को शीर्ष मान कहा जाता है, इतना ध्यान रखिएगा। अधिकतम मान और आरएमएस मान के अनुपात को अधिकतम गुणांक या शीर्ष गुणांक के रूप में जाना जाता है।
हम देखते हैं अगले क्वेश्चन को। अगला क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, आवर्ती काल जो एक तरंग रूप की समय अवधि है, आवर्ती काल को टी से व्यक्त करते हैं, जो एक तरंग रूप की समय अवधि है, यह डॉट डॉट के पारस्परिक होता है या किसके पारस्परिक होता है। तो यहाँ पर दोस्तों ध्यान से क्वेश्चन को देखिए, जैसा कि ऑप्शन में है आयाम, आवृत, अनुनाद और समय स्थिरांक। तो इसका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा आवृत। इसका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? आवृत हो जाएगा। तो आवृत हमारा सही है। हम कुछ विशेष पॉइंट पर चलते हैं। जैसा कि तरंग के एक चक्र को पूर्ण करने के लिए लगने वाले समय को समय अवधि कहते हैं। यह आवृत एफ का पारस्परिक होता है, पारस्परिक होता है। समय अवधि टी बराबर क्या होता है? तो समय अवधि टी बराबर वन बाई एफ होता है। यहाँ पर एफ क्या है? तो एफ जो है आवृत है। आवृत का मात्रक क्या होता है? इसको आप लोग कमेंट में ज़रूर बताएँ। और यहाँ पर जो है समय टी लिखा गया, टी का मात्रक क्या होता है? तो सेकंड होता है, जैसा कि आपको मालूम ही होगा। हम चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है देखिए, एक ज्यावक्रीय, एक ज्यावक्रीय वोल्टेज वी टी दो सौ साइन ओमेगा टी को एल दस M H C hundred N F और आर ट्वेंटी ओम के साथ एक श्रृंखला एल सी आर परिपथ के लिए लागू किया जाता है, तो अनुनाद द्वारा धारा का आयाम ज्ञात कीजिए। क्वेश्चन को एक बार फिर से आप लोग पढ़ लीजिएगा। इसमें जो ऑप्शन है दस एम्पियर, बीस एम्पियर, पंद्रह एम्पियर, पच्चीस एम्पियर। तो इस क्वेश्चन को मेरे प्यारे मित्रों, आप इसमें जो हमारा सही ऑप्शन हो जाएगा दस एम्पियर हो जाएगा। एक बार इसको अपने मन से लगाने का प्रयास कीजिएगा, नहीं आएगा तो हम इसका डिस्क्रिप्शन आपको दे दे रहे हैं, बता रहे हैं कि इसको कैसे सॉल्व करेंगे, इसी प्रकार से इसको सॉल्व कर लेंगे। जैसा कि हम पूरा ये लिखा गया है, जब एल सी आर परिपथ को अनुनाद के लिए टेस्ट किया जाता है तो अनुनाद आवृत्ति F is equal to one by two pi under root one by L C है। तो गुणवत्ता कारक क्यू बराबर क्या होता है? ओमेगा एल बाई आर होता है। ये बराबर जो है one by R under root L by C है। अनुनाद पर धारा अधिकतम अर्थात आई जीरो होता है, इसलिए आई जीरो बराबर क्या होता है? वी जीरो अपान आर होता है। और इसी सूत्र पर अगर रख देंगे तो हमारा सीधा निकल जाएगा। तो हम इसमें सीधा यही जान लेंगे कि अनुनाद पर धारा अधिकतम होती है अर्थात आई जीरो होती है, तो आई जीरो बराबर क्या होता है? जैसा कि आई बराबर वी बाई आर होता है, तो इसे आई जीरो बराबर वी जीरो बाई आर हो जाएगा। दो सौ बटे बीस कर देंगे तो दस एम्पियर हो जाएगा। क्वेश्चन को एक बार ध्यान से पढ़ लीजिएगा, फिर से इसको हल करने का प्रयास करिएगा।
तो हम अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है, एक जयावक्रीय एसी में 50 हर्ट्ज की आवृत्ति और अधिकतम मान 20 एम्पियर है। शून्य से प्रारंभ होकर पहली बार धारा को 10 एम्पियर तक पहुंचाने में कितना समय लगेगा? क्वेश्चन एक बार फिर से पढ़ लीजिए। एक जयावक्रीय एसी में 50 हर्ट्ज की आवृत्ति और अधिकतम मान 20 एम्पियर है, तो शून्य से प्रारंभ होकर पहली बार धारा को 10 एम्पियर तक पहुंचाने में कितना समय लगेगा? तो इसमें कितना समय लगेगा? ऑप्शन है एक बटे दो सौ सेकेंड, एक बटे छः सौ सेकेंड, एक बटे चार सौ सेकेंड, एक बटे ढाई सौ सेकेंड। तो यहाँ पर जो हमारा सही ऑप्शन हो जाएगा एक बटे छः सौ सेकेंड हो जाएगा। हम चलते हैं इसके बारे में जानकारी लेंगे कुछ। दिया गया है I am बराबर धारा में अधिकतम मान कितना है। जैसा कि क्वेश्चन में दिया गया है कि धारा में अधिकतम मान 20 एम्पियर, आवृत्ति 50 हर्ट्ज है। तो हम जानते हैं क्या आई बराबर I M sine omega T होता है। तो यहाँ पर I am की वैल्यू जैसा कि 20 दिया गया है और साइन ओमेगा टी ये हो जाएगा, और यहाँ पर जो है ये बराबर कितना हो जाएगा, यहाँ पर 10 हमारा मान ऊपर लिखा गया है तो ये बराबर 10 के हो जाएगा। तो जैसा कि साइन ओमेगा टी बराबर क्या हो जाएगा, sine inverse one by two हो जाएगा। जब इसको इधर ले जाएंगे काटेंगे तो वन बाई टू हो जाएगा। तो तो ओमेगा टी इधर रख करके साइन साइन इनवर्स वन को इस साइड ले आएंगे तो वन बाई टू हो जाएगा, और ये पाई बाई सिक्स का मान होता है। तो जैसा कि ओमेगा ओमेगा का मान सौ दिया गया है तो सौ इंटू टी बराबर कितना हो जाएगा, इसका मान एक बटे छः हो जाएगा, और एक बटे छः हो जाएगा तो यहाँ से टी बराबर कितना हो जाएगा, एक बटे छः सौ हो जाएगा। तो पहली बार धारा को दस एम्पियर तक पहुंचाने में लिया गया समय वन बाई छः सौ सेकेंड हो जाएगा। हम अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। यदि एसी धारिता परिपथ में धारा जो है डॉट डॉट डिग्री से वोल्टेज से डॉट डॉट होती है, जो एसी परिपथ में, जो एसी धारिता परिपथ में धारा होती है, धारा कैसी होती है एसी परिपथ में, तो धारा नब्बे अंश होती है, नब्बे होती है, नब्बे डिग्री से वोल्टेज से अग्रगामी होती है। कैसी होती है, अग्रगामी होती है। तो यहाँ पर हमारा सही ऑप्शन बी वाला हो जाएगा, नब्बे अंश अग्रगामी हो जाएगा। जैसा कि एक जो है एक एसी धारिता परिपथ में धारा वोल्टेज से नब्बे डिग्री अग्रगामी होती है और एक एसी प्रेरणिक परिपथ में धारा वोल्टेज से नब्बे डिग्री पश्चगामी होती है। इतना ध्यान रखिएगा। हम अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। एक प्रत्यावर्ती परिपथ में आरोपित वोल्टेज भी बराबर सौ माइनस जे पचास वोल्टेज और परिपथ में धारा आई बराबर तीन माइनस जे फोर ए दी गई है, तो परिपथ में वास्तविक शक्ति का मान कितना होगा? तो परिपथ में वास्तविक शक्ति का मान कितना हो जाएगा, इसको मेरे प्यारे मित्रों सॉल्व करिएगा, और सॉल्व करने के बाद जो है इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा कौन सा हो जाएगा, बताइए इसका सही ऑप्शन क्या होगा? तो इसकी जो वास्तविक शक्ति हो जाएगी मेरे प्यारे मित्रों, यहाँ पर हमारा 500 हो जाएगा। वास्तविक शक्ति क्या हो जाएगी? क्वेश्चन कहाँ चला गया? हाँ, इसमें जो हमारा ऑप्शन हो जाएगा क्या हो जाएगा? 500 हो जाएगा। कितना हो जाएगा? 500 हो जाएगा। लेकिन अगर यहाँ पर वास्तविक शक्ति कह रहा है तो वास्तविक शक्ति तो 500 हो जाएगा, लेकिन काल्पनिक शक्ति के बारे में अगर पूछता है तो काल्पनिक शक्ति कितना हो जाएगा? तो 250 हो जाएगा। काल्पनिक शक्ति कितना हो जाएगा? 250 हो जाएगा। तो यहाँ पर जो हमारा सही ऑप्शन है, सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? 500 होगा। जैसा कि हम यहाँ पर इसका विस्तृत जानकारी दे दी है, इसको आप लोग देख लीजिएगा। जैसा कि शक्ति की संयुक्त विधि द्वारा ज्ञात किया जा, जा सकता है कि धारा संयुक्त का प्रयोग करने पर हमें हमारे पास निम्न है। P जो है वी ए बराबर क्या होता है? वी आई होता है। जैसा कि ये मान लिखा गया, V का मान ये है, आई का मान ये है। यहाँ से हम कंपेयर करके चले आएंगे तो वास्तविक शक्ति हमारी कितनी हो जाएगी? वास्तविक शक्ति का मान 500 वाट हो जाएगा और काल्पनिक शक्ति जो है 250 वाट हो जाएगा। हम कुछ विशेष पॉइंट के बारे में देखते हैं। जैसा कि यदि वोल्टेज संयुक्त का प्रयोग किया जाता है तो धारिता वी ए आर धनात्मक और प्रेरणिक वी ए आर ऋणात्मक होता है। यदि धारा संयुक्त का प्रयोग किया जाता है तो धारिता वी ए आर ऋणात्मक और प्रेरणिक जो होती है वी ए आर धनात्मक होती है। हम चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन कह रहा है एक आर एल सी, एक जो है आर एल सी श्रेणी परिपथ को प्रेरणिक क्यों कहा जाता है? क्यों कहा जाता है दोस्तों? तो यहाँ पर सही ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा? यही सही, यहाँ पर सही ऑप्शन हमारा हो जाएगा वी एल जो होता है वो बड़ा होता है वन बाई डब्ल्यू सी के। तो हम चलते हैं इसके विशेष पॉइंट पर। विशेष पॉइंट में कुछ ये ग्राफ आपको दिया गया है। इस ग्राफ को जो है इसका गहन अध्ययन करके इसके विषय में जानें और तब इसका आंसर यहाँ से खोजें कैसे बना है, इसके विषय में जानकारी, इसके विषय में आप लोग ध्यान दें। हम चलते हैं अगले क्वेश्चन को। एक साइन तरंग के धारा का अधिकतम मान दो सौ बयासी दशमलव आठ एम्पियर है, तो इसका आर एम एस मान कितना होगा? तो इसका आर एम एस मान कितना हो जाएगा? तो यहाँ पर इसका आर एम एस मान हो जाएगा 200 एम्पियर। आर एम एस मान कितना हो जाएगा? 200 एम्पियर हो जाएगा। जैसा कि यहाँ पर आप लोग ये देख रहे हैं कि जो शीर्ष मान है, शीर्ष मान I P बराबर ये दिया गया है और आपको पता होगा कि आई I R M S बराबर क्या होता है। तो I R M S बराबर I P बटे अंडर रूट टू हो जाता है और I P का मान दिया गया बटे अंडर रूट टू कर देंगे तो इसको जब भाग करेंगे तो इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी? इसकी वैल्यू 200 एम्पियर आ जाएगी। हम चलते हैं अगले क्वेश्चन पर।
अगला क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, इसको देखते हैं। बहुत उच्च आवृत्ति पर समानांतर आर एल परिपथ किस रूप में व्यवहार करता है? बहुत उच्च आवृत्ति पर समानांतर आर एल परिपथ किस रूप में व्यवहार करता है? तो इसका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? तो जैसा कि यहाँ पर आप हमारे चारों ऑप्शन दिया गए दिए गए हैं, इन चारों ऑप्शन में हमारा हो जाएगा एक शुद्ध प्रतिरोधक परिपथ, एक शुद्ध प्रतिरोधक परिपथ हो जाएगा। तो यहाँ पर हमारा जो सही ऑप्शन हो जाएगा क्या हो जाएगा? एक शुद्ध प्रतिरोधक परिपथ हो जाएगा। हम चलते हैं कुछ विशेष पॉइंट पर। विशेष पॉइंट में क्या कह रहा है कि जो प्रतिरोधक परिपथ है, ओ सॉरी, जो प्रेरणिक प्रतिघात एक्सएल बराबर टू पाई एफ एल है, हेतु उच्च आवृत्ति पर प्रेरणिक जो है प्रतिघात अपरिमित होता है और यह एक खुले परिपथ के रूप में कार्य करता है, इसलिए इस स्थिति में समानांतर आर एल परिपथ शुद्ध प्रतिरोधक परिपथ बना बन जाता है। जैसा कि हम अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? 0.8 का शक्ति गुणांक वाला एक परिपथ 20 वाट की खपत करता है, तो परिपथ की प्रतिघाती शक्ति का मान वी ए आर में क्या है? तो वी ए आर में क्या हो जाएगा? आ, तो यहाँ पर हमारा सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? तो यहाँ पर हमारा सही ऑप्शन हो जाएगा पंद्रह वी ए आर। कितना हो जाएगा? पंद्रह वी ए आर हो जाएगा। हम चलते हैं विशेष पॉइंट पर जो इसको दिया गया है। जैसा कि इसमें दिया गया है कि सक्रिय शक्ति P बराबर 20 वाट और शक्ति गुणांक कितना दिया गया है 0.8। जैसा कि Q बराबर कितना होता है, Q बराबर P tan P tan phi होता है। P का मान हमारा 20 दिया गया है, tan tan into cos inverse zero point eight है। तो यहाँ से इसको जब सॉल्व करेंगे तो पंद्रह वी ए आर हो जाएगा। हम चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन कह रहा है संधारित्र को आवेशित करने वाली धारा क्या होती है? संधारित्र को आवेशित करने वाली धारा क्या होती है? इसमें जो ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें चारों ऑप्शन दिए गए हैं। इसमें जो हमारा सही ऑप्शन हो जाएगा क्या हो जाएगा? एक घातीय, किसमें सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? एक घातीय फलन, वृद्धि फलन हो जाएगा। एक घातीय वृद्धि फलन इसमें हमारा सही ऑप्शन हो जाएगा। तो हम चलते हैं विशेष पॉइंट पर। इसमें कुछ दिया गया है और नीचे ग्राफ भी बना है, उस ग्राफ को भी ध्यान से देख लीजिएगा। विशेष पॉइंट में हमारा है, जब एक बैटरी जो है श्रृंखला प्रतिरोधक और संधारित्र से जुड़ी होती है तो प्रारंभिक धारा उच्च होती है, क्योंकि बैटरी आवेश को संधारित्र के एक प्लेट से दूसरे प्लेट तक भेजती है।
आवेशित धारा जो होती है वो घातीय रूप से शून्य तक जाती है, क्योंकि संधारित्र जो होती है वो बैटरी वोल्टेज तक आवेशित हो जाती है। चार्जिंग के दौरान आवेशित धारा आई का समीकरण निम्न है, आई बराबर V by R E E की power minus T by R C. Charging के दौरान संधारित्र की धारा और वोल्टेज की को नीचे दर्शाया गया है, जो कि ये ग्राफ के माध्यम से है, इसको बाकायदे समझ लीजिएगा। हम चलते हैं दूसरे क्वेश्चन पर। एक श्रेणी आर सी परिपथ में, एक श्रेणी आर सी परिपथ में समय स्थिरांक 0.1 सेकंड है और सी का मान जो है दो माइक्रोफैरेड है, तो आर का मान क्या होगा? तो यहाँ पर आर का मान अगर निकालोगे तो क्या हो जाएगा, तो हमारा सही ऑप्शन हो जाएगा 0.0, कितना हो जाएगा, zero point zero five M Q, zero point zero five M Q हो जाएगा। हम चलते हैं विशेष, इसमें कुछ मान हमारे दिए गए हैं तो यहाँ पर हम देख लेते हैं। जैसा कि समय स्थिरांक टाउ का मान कितना दिया गया है, टाउ का मान हमारा कितना दिया गया है, तो टाउ का मान जो है जीरो दशमलव एक सेकेंड और सी का मान कितना दिया गया है, सी का मान दो माइक्रोफैरेड। श्रेणी आर सी परिपथ में समय स्थिरांक निम्नवत दिया गया है, तो टाउ बराबर आर सी होता है, तो यहाँ पर इसका मान निकाल लेंगे तो प्रतिरोध आर का मान zero point five M Q हो जाएगा। जैसा कि नीचे सूचना में कुछ विशेष पॉइंट हमने दे दिया है, एक श्रृंखला आर सी परिपथ के लिए समय स्थिरांक टाउ निम्न सूत्र होता है, तो टाउ बराबर कितना होता है, एल बाई आर हो जाएगा। हम अगले क्वेश्चन को देखते हैं। तीन फेज वाली प्रणाली के कुल शक्ति गुणांक को डॉट डॉट और डॉट डॉट के बीच कोण के कोसाइन के रूप में परिभाषित किया गया है। तो यहाँ पर हमारा सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, बताइए दोस्तों, यहाँ पर हमारा सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? तो यहाँ पर हमारा सही ऑप्शन हो जाएगा एक ओ, फेज वोल्टेज फेज धारा। क्या हो जाएगा, फेज वोल्टेज फेज धारा। जैसा कि क्वेश्चन में हम इसमें कुछ विशेष पॉइंट देख लेते हैं कि क्या कोई क्या कह रहा है। तीन फेज वाली, तीन फेज वाली प्रणाली के शक्ति गुणांक को फेज वोल्टेज और फेज धारा के बीच कोण के कोसाइन के रूप में परिभाषित किया जाता है। एसी परिपथ में शक्ति गुणांक को भार में प्रवाहित होने वाली वास्तविक शक्ति से परिपथ में आभासी शक्ति के अनुपात के रूप में परिभाषित किया जाता है। इसलिए शक्ति गुणांक को वाट और वोल्टेज वोल्ट एम्पियर के रूप में परिभाषित किया जाता है। शक्ति गुणांक बराबर क्या होता है? कॉस फाई, जहां फाई वोल्टेज और धारा के बीच का कोण है। यदि धारा जो है वोल्टेज से पश्चगामी होती है तो शक्ति गुणांक पश्चगामी होगी, यदि धारा वोल्टेज के अग्रगामी होती है तो शक्ति गुणांक अग्रगामी होगी। हम चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। हमारा अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है उसको देखते हैं। एक संतुलित एक संतुलित डेल्टा संपर्क प्रणाली की लाइन विद्युत धारा 10 एम्पियर है तो फेज विद्युत धारा का मान कितना होगा? तो फेज विद्युत धारा का मान कितना हो जाएगा दोस्तों, बताने का प्रयास करिए। तो यहाँ पर जो हमारा सही ऑप्शन हो जाएगा वो कितना हो जाएगा? पाँच दशमलव सात सात, पाँच दशमलव सात सात। तो जैसा कि मेरे प्यारे दोस्तों, हमने इसमें टोटल इतना ही क्वेश्चन लाया लाया था। ये जो हमारा लेक्चर है ये U P P C L, D M R C आदि विभिन्न टेक्निकल एग्जामों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर मेरे प्यारे दोस्तों, अगर मैं ये जो भी कुछ पढ़ाया हूँ आपको अगर अच्छा लग रहा है और इसी प्रकार से आप नया नया वीडियो चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और इसको शेयर, सब्सक्राइब तथा लाइक ज़रूर करवाएं। अपने दोस्तों को भी शेयर करें जिससे वो भी इस वीडियो का अच्छा खासा लाभ उठा सकें। नमस्कार, धन्यवाद।